सब्सक्राइब कीजिए The Perfect Classes चैनल को और बैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो 1947 तो इस स्टाट कहते हैं वक्षीट The Advent of Mahatma Gandhi Mahatma Gandhi का अगमन after successfully leading the non-violent protest against racist restrictions in South Africa Gandhiji returned to India in 1915 तक्षिवन अफ्रीका में नसल भेदी पाबंदियों के खिलाफ अहिस्दा कांदोलन का सफलता पूर्वक नेतर तुरकर गांदीजी 1915 में भारत वापिस आए He spent his first year in India traveling throughout the country understanding the people their need and overall situation उन्होंने पहले साल पूरे भारत का दोरा किया और इस दोरान में यहां के लोगों की जरूरत और हालातों को समझने में लगे रहे His earlier interventions in local movements were in Champaran for indigo planters in 1917 Kheda for peasants in 1918 and Ahmedabad for mill workers in 1918 उनके शिरुवादी प्रियांस इस्थानिया अंदोलन, चंपारण, निलकी खेती करने वाले किसानों के लिए 1917 में Kheda किसानों के लिए 1918 में और Ahmedabad, मिलमज़ूरों के लिए 1918 के रूप में सामने आए Between 1919 and 1922, he organized many more movements like the Rollet, Chatyagirhan, Khilafat, Agitations and Non-Corporation Movement 1919 से 1922 के बीच उनके उनके और भी कही अंदोलनों जैसे Rollet, Chatyagirhan, Khilafat, अंदोलन और असयोग अंदोलन का नेत्यत किया अब आगे देखते हैं बच्चो आगे देखते हैं The Rollet, Chatyagirhan Rollet, Chatyagirhan को देखते हैं 1919 British Government passed Rollet Act which was aimed at curbing the fundamental rights such as the freedom of expression and strength police powers 1919 में अंग्रेजी सरकार ने Rollet कानून पास किया जिसका उदेशया भिव्यक्ती की सोदंत्र दा जैसे मुलभूत अधिकारों पर अंकुष लगाना और पुलिस को और ज्यादा अधिकार देना था गांधी जी आस्क दा इंडियन पीपल टो अब्सर्व अप्रेल 6, 1919 as a day of non-violent opposition to this act as a day of humiliation and prayer and number of demonstration and hurdles were observed कांधी जी ने लोगों से हवान किया कि इस कानून का विरोध करने के लिए चैप रहल उनीसों निसको आइंसक वरोध के द्वारा अपमान और याचना दिवस की रूप में मनाय जाए और हड़ताले की जाए यह ब्रिटिश सरकार की किलाफ पहला अखिल भारती संगर्ष था अलाकि यह मोटे तोर पर शहरों तक ही सीमित था कोर्मेंट यूज ब्रूटल मेजर्स तो सप्रेस देम और सरकार ने इन आंदलनों को कुचलने के लिए दमनकारी रास्ता अपनाया अप्रेल 13, 1999 अप्रेल 13, 1999 अप्रेजन ऑफ बेसाखी, ब्रिटिश जेनरल डाय ओपने आप फायर विदाउट अनी वर्निंग हुए पीसफुल गैदरिंग अट चलेवाला बाग, नूमरस परसन इंस्क्लोडिंग ओल्ड अन इवन यंग चिल्रन डाय इन दिस मैसकर अप्रेल 19, 1999 के दिन चलेवाला भाग में एक शांतिपूर्ट सभा के उपर बिना किसी जेतावनी के अंग्रेजी चनरल डाय न गोलियां चलवा दी, कही सारे लोग मारे गए, जिसमें बुज़ूर्ग और बच्चे भी शामिल थे On learning about the massacre, Ravindad Tagore expressed his fan and anger of the country by renouncing his knighthood इस जन सनहार पर अपनी पिडा और गुस्सा जताते हुए, Ravindad Tagore ने अपनी knighthood की पद्वी लोटा दी The Khilafat agitation and the call for non-cooperation movement Khilafat andolan और असयोग andolan का आहवान After the defeat of Turkey in the First World War, the British imposed a harsh treaty on the Turkish Sultan who was considered as the Khilafat of the Muslims all over the world पिर्थम विश्यूद में तुर्की के हाल के पात अंग्रेजों ने तुर्की के सुलतान जो पूरे विश्व के मुसलमानों का खलीफ़ माने जाता था के उपर बहुत सख्त संधी थोप दी This angered the Indian Muslims also who were already infuriated at the Britishers due to Jalewala Baag Massacre Jalewala Baag हत्यकान के बाद अंग्रेजों से गुस्सा हुए भारतिय मुसलिमी संधी से आगबबूला हो गए The leaders of Khilafat Movement, Mohamed Ali and Shokat Ali started agitations against the Britishers to restore the powers of Turkish ruler Hai Khalifa Khilafat अंग्रेजों में नेताओ, Mohamed Ali और Shokat Ali ने अंग्रेजों के खिलाफ अंग्रेजों के खिलाफ अंग्रेजों शुरू किया गांधी जी ने उनके हवान का समर्धन किया और कॉंग्रेस से आगरे किया कि वह पंचाब में हो अत्याचारों जैसे जलेवाला भाग हत्याकांड और खिलाफत के मामले में हो अत्याचार के खिलाफ अवाद उठाय और सुराज की मांग करे अब कोशन देखते हैं बच्चों कोशन नमबर बन है मेंशन सम अफ दे लियर इंटर्वेंशन ऑफ गांधी जी इन लोकल मुवमेंट आफ्टर कमिंग बैक टो इंडिया इन 1915 1915 में भारत आने के बाद गांधी ची दोरा किये गए कुछ इस्थानी आंदोलनों को लिखे तो देखे इसका अंसर आपको यहां से लिखना है तो आपको इसका अंसर लिखना है क्योंके शुरुआती प्रयास इस्थानी आंदोलनों में चंपारन 1917 में खेडा 1918 और एहमदाबाद वाला जो मिल मज़ूरों के लिए था 1918 के रूप में सामने आये थे 1919-1922 के बीच में उन्होंने और भी कही आंदोलनों जैसे रॉलेट सत्यागरेख, लाफत आंदोलन और असायोग आंदोलन का नेतरत्व किया आप कुशियन नमबर टू है बच्चों, वाई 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 रॉलेट एक्ट ओपोस्ट वाई दा इंडियन लीडर जो रॉलेट एक्ट था उसका भारते निताओं ने विरोध क्यों किया तो इसका अंसर आप लिखेंगे रॉलेट कानून का भारते निताओं ने विरोध इसलिए क्या था क्योंकि इस एक्ट के दोवारा अंग्रेजी सरकार का उदेश है अभिवक्ति की सतंत्रता जैसे मूलबूत अधिकारों पर अंकुष लगाना और पुलिस को ज्यादा अधिकार देना था Question No.3 है What was Khilafat Movement? Write the names of the leaders of it Khilafat अंदुलन क्या था? इसके नेताओं के नाम भी लिखे तो बच्चो इसका अंसर आपको यहाँ से लिखना है The leaders of the Khilafat Movement, Muhammad Ali and Shokat Ali started agitations against the British to restore the powers of Turkish rulers, Khalifa इसका अंसर आपको लिखना है कि Khilafat अंदुलन के नेताओं, Muhammad Ali और Shokat Ali ने अंग्रेजों के किलाफ अंदुलन शुरू किया जिसका उदेश है तुर्की के सुद्दान यानि Khilafat के शक्तियों को फिर से बाहल करना था Question number 4 है Why was the call for non-cooperation movement given by Gandhiji Gandhiji ना से यो गांदुलन का आवान क्यों किया तो आप इस का अंसर लिखेंगे Gandhiji called for the non-cooperation movement so that Gandhiji was confident that if the Indian people stop cooperating with the British then there will be no other way for the British to leave India and Swaraj will be established Gandhiji ना से योग अंदुलन का आवान इसलिए क्या था क्योंकि Gandhiji को पूरा विश्वास्ता कि यदि भारती लोग अंग्रेजों से से योग करना बंद कर देंगे तो अंग्रेजों के पास भारत को छोड़कर जाने के सिवा कोई और रास्ता नहीं बचेगा और Swaraj इस्थापित हो जाएगा ठीके बच्चों कोशन नमबर फाइव लास्ट आपके विचार से गांदी जी ने खिलाफ़ा अंदोरु का समर्थन क्यों किया होगा तो इसका अंसर आप लिखेंगे गांदी जी must have supported the खिलाफत movement because he wanted to raise his voice again the atrocities in Punjab and the atrocities in the खिलाफत case and demanded सुराज गांदी जी ने खिलाफत आंदर उनका समर्टन क्या होगा क्योंकि वह पंचाब में हो अत्याचारा और खिलाफत के मामले में होगा है अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाना चाहते थे और सुराज की मांग करना चाहते थे अगर आपको मेरी वीडियो परसंद आई है तो प्लीज में वीडियो को लाइक करें शेयर करें माह चनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पो वाचिंग